कैसे हैं दोस्तों, मैं हूं बिलाल, हम सीख रहे हैं next js 13। तो चलें शुरू करते हैं। आज की वीडियो में हम मजीद और APIs बनाएंगे और उनको और ज़्यादा एक्सप्लोर करेंगे। तो चलते हैं अपने कोड के ऊपर। अभी तक जो है हम एक गेट की रिक्वेस्ट बनाई है, मतलब हमने एक api बनाई है जो कि get method के ऊपर है, जो कि हमने पिछली वीडियो में सब एक्सपेरिमेंट करके देखे थे, क्यूरी लगाई थी, पैरम्स के बारे में जाना था और बहुत सी चीज़ें इसमें जो जानी थी। जिन्होंने अगर वीडियो नहीं देखी तो काइंडली वो पहले ये वीडियो देख लें। तो अब हम क्या करते हैं, अब हम डिफरेंट मेथड से api बनाते हैं। मतलब कि फिलहाल हमने get method यूज किया था, अब हम post method यूज करते हैं। तो हम इसको जरा सा इस तरह से कर देते हैं और api बनाते हैं एक और। इसको मैं जूम कर दूं ताकि आपको क्लियर हो जाए, इतना ठीक है। अच्छा, api बनाने के लिए हमने क्या किया था मैं दोबारा आपको बता देता हूं। api क्या है, एक फंक्शन है। तो मैं इसको पहले एक्सपोर्ट भी कर देता हूं, लिखता हूं फंक्शन, और फंक्शन को api को जो है नाम देने की जगह हम उसको मेथड बताते हैं। तो हमें post method चाहिए, तो मैंने लिख दिया पोस्ट और मैंने अपने फंक्शन को कंप्लीट कर दिया। क्लियर हो गया। और इसमें हमने एक पैरामीटर पास करते हैं रिक्वेस्ट, जिसके अंदर हमें एक ऑब्जेक्ट मिलता है जिसके अंदर बहुत सी चीजें होती है जिसे हम यूज करते हैं ड्यूरिंग प्रोग्रामिंग, और उसमें बहुत सारी चीजें हमें मिलती हैं जो मैंने आपको बताया था कि बहुत सारी हम, काफी हम उसको एक्सप्लोर भी करेंगे, जो आज भी एक्सप्लोर करेंगे, और बहुत सी चीजें आप खुद एक्सप्लोर करना, और काफी कुछ होता है जो हम वक्तन फ़वक्तन उसे यूज करते रहेंगे। ठीक है, तो ये मैंने पोस्ट की एक api बना दी जो कि कुछ रिटर्न करेगी। क्या रिटर्न करेगी, फिलहाल के लिए हम कहते हैं एक, एक रिस्पॉन्स रिटर्न करे जिसके अंदर हम सिर्फ लिखेंगे पोस्ट api। क्लियर है। और चूंकि यहाँ पे मैं सिर्फ एक ही रिस्पॉन्स दे रहा हूं स्ट्रिंग, तो मुझे यहाँ पे न्यू लिखना जरूरी है। अच्छा, ये हो गया, मैंने एक पोस्ट की api बना दी। अगर हम इसे टेस्ट करना चाहें तो कैसे टेस्ट करेंगे, हम आते हैं अपने, चले उसके ऊपर ही देख लेते हैं, ब्राउजर के ऊपर। नॉर्मली हम थंडर क्लाइंट के ऊपर भी इसको टेस्ट कर सकते हैं, तो इस बार थंडर क्लाइंट के ऊपर टेस्ट करते हैं। चलो दोनों के ऊपर टेस्ट कर लेते हैं, ब्राउजर के ऊपर भी टेस्ट कर लेते हैं, और ब्राउजर के ऊपर टेस्ट होगी नहीं, सॉरी ये पोस्ट api है तो ब्राउजर के ऊपर टेस्ट नहीं हो सकती, इसको मैंने कट कर दिया। हम थंडर क्लाइंट के ऊपर आते हैं, यहाँ पर ये रही मेरी api, हमने यही बनाई थी, इसको मैं जरा सा हाइड कर देता हूं। ठीक है, यही हमारी api है, localhost three thousand slash API slash book. तो इसके ऊपर अगर मैं रिक्वेस्ट भेजता हूं तो देखिए हमें यहाँ पे वही ऑब्जेक्ट मिल रहा है, वही जेसन मिल रहा है जो कि हम यहाँ पर अपनी ये इस api के अंदर रिटर्न कर रहे थे। इसको एक बार देख भी लेते हैं, ये रहा वो रिस्पॉन्स। ओके, ये रहा वो रिस्पॉन्स। तो अभी हमें टेस्ट करनी है अपनी पोस्ट api। तो पोस्ट api के लिए एड्रेस तो बिल्कुल यही रहेगा, बट मेथड चेंज हो जाएगा। ये मैं दे देता हूं यहाँ पे पोस्ट, मैंने पोस्ट लिख दिया। अब मैं क्या करता हूं, इसको सेंड करता हूं। तो मैंने जैसे ही सेंड किया मुझे यहाँ पे क्या मैसेज मिला, post API. तो मतलब हमारी एपीआई बिल्कुल ठीक से वर्क कर रही है, स्टेटस भी देखो 200 आ रहा है। अब हम पोस्ट की एपीआई को मजीद एक्सप्लोर करते हैं। क्या एक्सप्लोर करते हैं, हमें ये तो पता है कि रिक्वेस्ट के अंदर बहुत सी चीजें आती है, तो उसके अंदर से मुझे बॉडी चाहिए। बॉडी क्या होती है मैंने पिछली वीडियो में भी बताया हुआ, बताया हुआ है काफी मरतबा, इस दफा दोबारा मैं आपको बताता हूं। तो मैं एक वेरिएबल बनाता हूं कॉन्स्ट, और यहां पे लिखता हूं बॉडी और रिक्वेस्ट डॉट जेसन, और यहां पे अब मैं क्या कर देता हूं, बॉडी को, बॉडी को मैं करता हूं कंसोल भी करते हैं और बाद में इसको शो भी करवाएंगे। तो मैं यहां पे लिखता हूं बॉडी, ठीक है। मैंने क्या किया है कि रिक्वेस्ट में रिक्वेस्ट डॉट जेसन को असाइन कर दिया बॉडी को, मैंने असाइन किया बॉडी को। अब इसमें ये बॉडी आएगी नहीं, क्यों नहीं आएगी मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं रन करके। तो हम क्या करते हैं, दोबारा से अपनी एपीआई को रन करते हैं और देखते हैं क्या आता है। तो हमारी एपीआई यहाँ पे चल रही है, पोस्ट का मेथड है और यहाँ पे मैं सेंड करता हूँ, ठीक है, पोस्ट एपीआई आ गया। अगर हम यहाँ पे कंसोल में देखें तो एरर आ गया। क्यों एरर आ गया? ये जो है प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है, ये पेंडिंग है, इसको इतनी मोहलत ही नहीं मिल रही कि ये बॉडी को लेकर आए, और बॉडी हमने पास भी नहीं की। जो ये सब चीजें हम कंट्रोल करते हैं, समझना चाहते हैं कि ये क्या होता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं भाई ये प्रॉमिस रिटर्न कर रहा है, तो प्रॉमिस को कंट्रोल किससे करते हैं? एसिंक से करते हैं। ये आपको याद होना चाहिए हमेशा से। तो हमें इसको बनाना है एसिंक, ओके, हमें इसको क्या बनाना है? एसिंक। ये एसिंक, और मैंने यहाँ पे लिख दिया अवेट के भाई जब तक रिस्पॉन्स ना आए तब तक आप इंतजार करें और रिस्पॉन्स को मतलब बॉडी को लेकर आए। ये एक, एक एरर तो हमने हल कर दिया। अब सवाल यह है बॉडी होता क्या है, बॉडी क्या चीज है, क्या बला है। तो अगर आप यहाँ पे कोड देखें, ये लेआउट को मैंने पहले भी बताया है, देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है इस टैग में, ये बॉडी होती है, ये कोड के अंदर बॉडी होती है। और अगर हम यहां पर आ जाएं ब्राउजर के अंदर, तो ये जो व्हाइट स्क्रीन है ना जिसके ऊपर हम क्लाइंट होते हैं, ये जो व्हाइट स्क्रीन है ना, यहाँ पे अगर मैं लोकल होस्ट लिख दूं, ये हमारी ऐप है। ये जो स्क्रीन है ना, जिस जहाँ पे ऐप राउट से पूरी जो स्क्रीन है हमारी ग्रे कलर की, एक्चुअली ये बॉडी होती है। तो इस बॉडी से जो डेटा सर्वर की तरफ मूव होता है या जो डेटा सर्वर की तरफ भेजा जाता है, उस डेटा के अंदर वो डेटा कहाँ पे हमें रिसीव होता है, वो डेटा हमें बॉडी के अंदर रिसीव होता है। तो चूंकि हमारे पास अभी कोई इसके ऊपर ऐसा फॉर्म नहीं बना हुआ या कोई ऐसा इनपुट नहीं बना हुआ जो हमारी रिक्वेस्ट लेकर सर्वर के पास जाए कि भाई ये डेटा हम लेकर आए, काइंडली इसको स्टोर कर दें या डेटाबेस के अंदर सेव कर दें, तो हमारे पास ये तो नहीं बना हुआ, लेकिन हम इसको थंडर क्लाइंट से चेक करेंगे या पोस्टमैन से इसको चेक कर सकते हैं, ठीक है, जिस तरह हमने बुक्स वाली एपीआई को चेक किया था। तो बॉडी क्या होती है, बॉडी ये जो हमारे क्लाइंट साइड पे ये ब्राउजर का ये व्हाइट स्पेस है ना, ग्रे स्पेस, यहां से जब कोई रिक्वेस्ट जाती है, कुछ चीज डेटा लेके जाती है, वो किस तरह से होगा, वो कोई फॉर्म होगा, कोई इनपुट होगा। लाइक फेसबुक के ऊपर आप देखते हैं कि भाई कमेंट करने के लिए एक इनपुट बना होता है, तो एक्चुअली वो बॉडी होती है।
ठीक है। और ये बॉडी हम यहाँ पे लेआउट के अंदर बता भी रहे हैं कि देखो ये बॉडी होती है, इसके, इससे कोई जो डेटा मूव होता है सर्वर की तरफ वो बॉडी के अंदर होता है। तो आ जाते हैं दोबारा लेआउट को कट कर देते हैं और यहाँ पे राउट के अंदर पहले हमने एसिंक कर दिया, अवेट लगा दिया। अब इसको एक बॉडी पास करनी है, ये रही बॉडी, ठीक है। बॉडी के अंदर क्या है, मैंने कहा था इनमें सब एक चीज कॉमन होती है कि डेटा हमें जेसन में ही भेजना होता है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ नेम, नेम हस्बे रिवायत आपको मालूम है, लेकिन इस बार मैं नेम को चेंज करूंगा और नेम लिख-, लिखूंगा मैं गुलजारी लाल, ठीक है। ये कजन है उसका, किसका ये आपको पता होना चाहिए। अब मैं क्या कहूंगा, इसकी एज, इसकी एज क्या है भाई, इसकी एज भी मुझे नहीं मालूम, इसकी एज भी नहीं मालूम, अगर आपको पता हो तो मुझे जरूर बता देना। और इसकी मैं एज लिख देता हूं लाइक 18 लिख देते हैं, मुझे नहीं पता तो अब क्या करें, 18 लिख दी। तो अब मैंने क्या किया, मैंने इसे बॉडी के अंदर कुछ बता दिया। इसको जरा सा मैं अगर, हाँ ये देखो बॉडी आ गई, ये बॉडी और ये जेसन हमने सिलेक्ट कर दिया और इसको हमने बॉडी में कुछ पास कर दिया। इसको मैं जरा सा डाउन कर देता हूं ताकि हमें पूरा नजर आ जाए ठीक से। ओके, ये मैंने बॉडी के अंदर एक जेसन इसको पास कर दिया और अब दोबारा मैं सेंड करता हूं तो पोस्ट api लिखा हुआ आ गया। और अगर हम यहाँ पे अपने, अ, टर्मिनल के ऊपर देखें, क्योंकि हमने यहाँ पे देखो कंसोल डॉट लॉग भी किया है बॉडी को, तो यहाँ पे मुझे बॉडी मिलनी चाहिए। तो मैं अगर स्क्रॉल डाउन करूं तो ये देखो मुझे नेम और गुलजारी लाल एज 18 मिल गई। कितना इजी था, समझ में आ गई बॉडी और बॉडी का किस तरह से इस्तेमाल करते हैं। तो अब हम क्या करते हैं, अब आपकी मर्जी है, अब आपकी मर्जी है कि चाहें तो यही बॉडी आप रिटर्न रिस्पॉन्स में रिटर्न कर दो, और अगर ये रिटर्न नहीं करना चाहते तो इसको यहाँ पे कुछ भी कैलकुलेशन कर सकते हो, इसको डेटाबेस में भेज सकते हो या कुछ भी रिटर्न कर सकते हो। लाइक अगर हम यहाँ पे इसको हटा दें और यहाँ पे हम लिखते हैं ऑब्जेक्ट के अंदर, और इसको यहाँ पे डिस्ट्रक्चर भी कर सकते हैं, आप चाहें तो इसको यहाँ पे डिस्ट्रक्चर भी कर सकते हैं, लाइक नेम और एज। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूं ये भी करके देख लेते हैं ताकि आपको पूरी बात समझ में आ जाए। ये मैंने मिटा दिया, फॉर्मेटिंग कर दी और इसके अंदर मैंने भेज दिया, अ, बैकटेक, बैकटेक, और मैं कहता हूं सॉरी बैकटेक, और मैं कहता हूं हेलो, फिर नाम, नाम नेम और माय एज, एज, ठीक है। अब एरर क्यों आ रहा है, देखो मैंने कंसोल किया तो ये क्या कह रहा है कि भाई न्यू लिखो, ये क्लास है, न्यू लिखो, क्योंकि हम क्या एक स्ट्रिंग फिलहाल वो कर रहे हैं, एक स्ट्रिंग रिटर्न कर रहे हैं, एक स्ट्रिंग, स्ट्रिंग ही रिस्पॉन्स में दे रहे हैं। आप चाहें तो इसको ऑब्जेक्ट भी दे दें तो एरर नहीं आएगा। मैंने कर दिया सेव और फॉर्मेटिंग कर दी। अब देखो क्या होता है, दोबारा हम आते हैं अपने थंडर क्लाइंट पर और मैं सेंड करता हूं और देखो हेलो गुलजारी लाल माय एज 18। कितना आसान था, कितना जबरदस्त था। और एक और चीज भी कर लेते हैं, कहाँ गया हमारा कोड, एक ऑब्जेक्ट भी बना के भेज सकते हैं इसको। अगर मैं इसको न्यू को मिटा दूं और यहाँ पे ये सब भी मिटा दूं, ऑब्जेक्ट नेम और एज, और यहाँ पे लिखते हैं क्या, डॉट जेसन, ठीक है, सेव कर दिया। अब क्या करेगा, ये एक ऑब्जेक्ट रिटर्न करेगा जिसके अंदर नेम और एज की प्रॉपर्टी है, और ये कहां से आ रहा है, ये बॉडी से आ रहा है हमारी, ये हमारी बॉडी है, ठीक है। इसको मैं कमेंट कर देता हूं, बॉडी, ठीक है, ये हमारी बॉडी है। तो बॉडी से क्या चीजें आ रही है भाई, बॉडी से चीजें आ रही है नेम एंड एज। आप चाहे और चीजें भी भेज दें, चलो एक चीज हमें और ऐड कर देते हैं, वो ऐड क्या करते हैं, यहाँ पे हम कर देते हैं अंडरस्कोर आईडी और आईडी दे दें zero zero one, zero zero seven, okay. अब रिक्वेस्ट भेजे, वाह, अब देखो बॉडी से जो डेटा जा रहा है नेम एज और आईडी, लेकिन रिसीव क्या हो रहा है, सिर्फ नेम और एज। क्यों? क्योंकि हमने इसे जो रिस्पॉन्स में पास किया है, हमने इसको रिस्पॉन्स में नेम और एज पास किया है, हमने आईडी पास ही नहीं की। तो इसको क्यों आईडी पास नहीं की, वो हमारी मर्जी है भाई। हम यहाँ से चाहे तो इसको डिस्ट्रक्चर भी कर लें और फिर यहाँ पे पास करते हैं तो यहाँ पे आईडी भी आ जाएगी। टोटल ये आपके हैंड, आपके ऊपर है कि आप जो चाहें इसको पास करें और जो चाहे उसे पास ना करें, या चाहे आप इसे रिस्पॉन्स पास कर दें क्या कि भाई आपका जो डेटा है वो क्रिएट हो चुका है या आपका जो है यूजर वो क्रिएट हो चुका है। ऐसे ही होता है पोस्ट के अंदर, वो भी हम करके देख लेते हैं। मैं इसको दोबारा सेंड करता हूँ, देखो अब हमारे पास आ गया। अब हमारे पास वो जेसन रिसीव हो गई और जो जेसन हम बॉडी से पास करें, ये बॉडी है, ये बॉडी है और ये जो है हमें रिसीव हो रही बात। तो इसको हम एक काम करते हैं, आमतौर पे क्या होता है पोस्ट की जो api है वो उस वक्त यूज होती है कि डेटा हमने भेजा, उसको भेजने के बाद यहाँ पे जो है एक कनेक्शन होता है डेटाबेस का। मैं कमेंट कर देता हूँ क्योंकि अभी हमारे पास कोई डेटाबेस नहीं है लाइक मोंगोडीबी या कुछ और भी। तो यहाँ एक कोड होता है, एक लाइन होती है जिसके अंदर हमें बॉडी सेंड करनी, करनी पड़ती है। तो ये डेटा कनेक्शन होता है यहाँ पे, उस कनेक्शन के अंदर या उस क्यूरी के अंदर वो हमें बॉडी पास करनी पड़ती है। लाइक ये डेटा पास करना पड़ता है, जे-, जैसे डीबी वो क्या होता है वो भी मैं बता देता हूँ। डीबी, जो भी डीबी का नाम होगा डीबी, और क्रिएट करके होता है शायद क्रिएट, इसके अंदर हमें पास करना होता है बॉडी। तो बॉडी हमने इस तरह पास कर दी या हम इसे बॉडी इस तरह पास कर दें, आपकी मर्जी है। अभी जो है इस फॉर्म में है तो हमें इस फॉर्म में बॉडी पास करनी होती है। ये इस तरह का कुछ कोड होता है, आपको समझाने के लिए मैं लिख रहा हूँ। इस तरह का कोड होता है कि भाई जब ये हो जाए, जब ये हो जाए काम, अवेट भी लगा देते हैं यहाँ पे, ये वाला। अभी कोई डेटाबेस है नहीं, सिर्फ समझाने के लिए मैंने एक डमी कोड लिख दिया कि भाई जब ये काम हो जाए तो आप यहाँ पे एक मैसेज पास कर दें। क्या वो मैसेज पास कर दें, यूजर क्रिएटेड या जो भी आप क्रिएट करना चाहें, यूजर क्रिएट क्रिएटेड, ठीक है। और इसको अब हमें हटा देते हैं, इसको न्यू कर देते हैं, ओके, कंट्रोल जी का, ठीक है, ओके, फॉर्मेट। अब हमने क्या किया, हम बॉडी से नेम, एज और आईडी भेज रहे हैं और उसमें कुछ इस तरह का कोड है जो कि नहीं, हम इन फ्यूचर जब डेटाबेस पढ़ेंगे तो उसके अंदर हम इस, ये भी एक्सपेरिमेंट करेंगे। फिलहाल आपको समझाने के लिए कि भाई ये डेटा कहाँ जाता है, किस तरह जाता है, वो मैंने ऐसे ही लिख दिया यहाँ पे। तो ये काम करेंगे और उसके बाद फिर हम एक मैसेज पास करेंगे कि भाई यूजर क्रिएट हो गया। आप चाहें तो इसको बैकटेक में लिख के इस तरह भी कर सकते हैं कि हम ये कर देते हैं, चलें हम लिखते हैं बैकटेक यूजर और फिर नेम दे देते हैं कि भाई इस नाम का हमने यूजर बना दिया, ठीक है। इस तरह की कोई पोस्ट होती है ना आमतौर पे जब हम कोई फॉर्म सबमिट करते हैं, कोई यूजर बनाते हैं या कुछ भी इस तरह की चीज करते हैं, आप चाहे पोस्ट क्रिएटेड भी लिख सकते हैं। तो अब हम api को कॉल करते हैं। api को देखो हमने बॉडी यहाँ पे दी हुई है, एक यूजर का डेटा है, मान लो ये एक यूजर का डेटा है और यहाँ पे अब देखो हमें क्या मैसेज मिलता है। देखो यूजर गुलजारी लाल क्रिएटेड, तो हमें क्या हुआ, हमें ये रिस्पॉन्स मिला, हमें ये रिस्पॉन्स मिला। लेकिन उससे पहले क्या काम हुआ, हमने बॉडी को, बॉडी से डिस्ट्रक्चर किया डेटा को, उस डेटा को किसी डीबी के अंदर, लाइक डेटाबेस, जो भी डेटाबेस है, मोंगो डीबी है, सैनिटी है वगैरह, जो भी कुछ डेटाबेस है, ए टू जेड कोई भी डेटाबेस हो सकता है, इस api में कनेक्शन उसका बना दिया, एक लाइन का कोड होगा, उसमें इस ऑब्जेक्ट को पास किया कि भाई जब डेटा वहां पे सेव हो जाए तो उसके बाद हमें ये मैसेज भेज दो। बन गई पोस्ट की api, हो गई। कितना इजी था, कोई प्रॉब्लम? अगर प्रॉब्लम हो तो डिस्क्रिप्शन में हमें जरूर बताएं। अब हम पोस्ट के साथ एक और api बनाते हैं। वो api क्या होगी, पैच या पुट, डेटा को अपडेट करने के लिए। जो भी आपका मन करे आप नाम रख सकते हैं, कुछ भी फर्क नहीं है, सिर्फ कॉपी पेस्ट है, कुछ भी फर्क नहीं है। सिर्फ फर्क कितना है मैं आपको बताता हूं। फर्क इतना है कि इस तरह के डेटाबेस के अंदर क्रिएट के अंदर होता है ना, इसको अपडेट अपडेट से होती है, बाज़ दफ़ा उसकी डॉक्यूमेंटेशन में देखा जा सकता है, मुझे याद नहीं, अपडेट वन होती है शायद, अपडेट वन। तो इस तरह की क्यूरी के अंदर हमें यही यही सेम ऑब्जेक्ट भेजना पड़ता है, लेकिन वो इस बार नेम होता है चेंज। वो मैं आपको भी बताता हूँ कि भाई ये आईडी, एज और नेम, ये ये जो फंक्शन होते हैं ना, प्री डिफाइंड फंक्शन होते हैं किसी भी डेटाबेस के, वो कहते हैं आप हमें ऑब्जेक्ट पास कर दो जो भी अपडेट करना है, तो बाय आईडी वो खुद ही उस यूजर तक पहुंचता है या उस डेटा तक पहुंचता है और उसके अंदर ये जो नेम और एज रिसीव होती है उससे उसको रिप्लेस कर देता है। हमें कुछ नहीं करना पड़ता, बस हमने एज इट इज जिस तरह पोस्ट की हमने api बनाई थी एज इट इज ऐसी ही हमें पोस्ट पुट की भी api होती है और पेज की भी एज इट इज api होती है कि ये डेटा लेकर आएंगी और इस क्यूरी के अंदर हम जो भी डेटाबेस की क्यूरी है हम उसमें ऑब्जेक्ट पास कर देंगे और ये अपडेट डेटा जो है उसमें चला जाएगा। तो अब हम यहाँ पे सेव करते हैं और इसको क्रिएटेड की जगह लिखते हैं अपडेटेड, अपडेटेड, और सेव करते हैं और अपने मेथड के ऊपर आ जाते हैं, पोस्ट की जगह पुट कर देते हैं, गुलजारी लाल को चमन लाल कर देते हैं, एज को 28 कर देते हैं, 007 को कर देते हैं 707। ठीक है कि भाई ये जो डेटा है, जो आईडी है बाय आईडी, सॉरी आईडी को हम नहीं चेंज कर सकते क्योंकि बाय आईडी हमें जो डेटा पहले भेजा था गुलजारी लाल का उसको रिप्लेस कर लो इस डेटा से। गुलजारी लाल को चमन लाल कर दो, एज को 28 कर दो, इस आईडी के ऊपर जो भी डेटा है उसको रिप्लेस कर दो। ठीक है, भेज देता हूं मैं, सेंड करता हूं और जैसे ही मैंने सेंड की यूजर चमन लाल अपडेटेड। कितना आसान था, मजा आया? प्रैक्टिकल करके बताना कैसा लगा। ओके चलो, पुट की भी हो गई, same as it is patch की भी होगी, ठीक है, उससे भी डेटा अपडेट करने के लिए ही यूज किया जाता है। और सेम कॉपी पेस्ट और पुट की जगह लिख देते हैं डिलीट, बस काम खत्म। अब डिलीट में क्या होता है, डिलीट में हम सिर्फ चाहे तो आप पूरा ऑब्जेक्ट भेजते हैं वो उसकी जरूरत नहीं होती, हमें आमतौर पर आईडी भेजने की जरूरत होती है। और ये जो है यहाँ पे अपडेट वन की जगह होता है डिलीट, डिलीट वन, ओके। और यहाँ पे होती है आईडी, यहाँ पे चली जाती है आईडी, और उसको सेव किया। और यहाँ पे हम क्या करेंगे, चलो एक नेम भी भेज देते हैं ताकि हम उसे बता दें, नेम, ओके, नहीं नेम नहीं है, इसे अच्छा नहीं लगेगा। इसको हम क्या करते हैं, सिर्फ ऐसे ही लिखते हैं कि यूजर डिलीटेड, बस, क्योंकि यूजर तो डिलीट हो चुका है ना, उसका डेटा हमारे पास फिर नहीं होगा, डिलीटेड। सेव कर दिया। अब हम क्या कर रहे हैं, इस तरह की कोई क्यूरी होती है कि भाई डीबी में से ये जो क्यूरी है डिलीट वन, उसको हम आईडी पास करते हैं कि भाई ये जो आईडी है इसके ऊपर जो भी डेटा है वो डिलीट कर दो। तो ये क्या करेंगे, हम यहाँ से पहले मेथड को चेंज करेंगे, यहाँ डिलीट करेंगे और ये बाकी का जो ऑब्जेक्ट है हम हटा देंगे।
और यहाँ पे क्या लिखते हैं कि भाई इस आईडी पे जो भी डेटा है, हम डेटाबेस की क्यूरी को यूज करते हुए कह रहे हैं कि इस आईडी के ऊपर जो भी डेटा है उसको आप डिलीट कर दें। तो हम यहाँ से रिक्वेस्ट सेंड करेंगे और देखो यूजर डिलीटेड आ गया। तो हमने अपनी एपीआईज के जरिए एक curd operation बनाया, उसको जरा सा हम रिव्यू कर देते हैं। हमने अपनी एपीआई से curd operation बनाया जिसके ऊपर हमने कौन-कौन सी रिक्वेस्ट बनाई, get request, post post की रिक्वेस्ट, पुट की रिक्वेस्ट और डिलीट की रिक्वेस्ट। अब ये रिक्वेस्ट भी कहलाती हैं, इसको आप एपीआई भी कह सकते हैं और इसको रेस्ट एपीआई भी कहते हैं। और ये टोटल आपके कंट्रोल में है, आप इसमें कुछ भी कैलकुलेशन कर सकते हैं। लाइक ये पोस्ट की है रिक्वेस्ट, इसके अंदर कुछ भी कैलकुलेशन कर सकते हैं यहाँ पे और उसको रिस्पॉन्स भेज सकते हैं, जो हमने गेट में काफी तजुर्बे भी किए, एक्सपेरिमेंट भी किए। ठीक है, तो इसके अंदर और कुछ रहता है, मुझे नहीं लगता इसके अंदर और कुछ रहता है। तो आज की वीडियो फिर यहीं पे ख़त्म करते हैं। अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।